मैं आपके कुछ कमेंट्स का जवाब दूँगा जो कि आपने खुद किया है आप पास है याँ फेल है जो भी आपका जहें वह रिव्यूर है उसी पर और मैं अपना व्यू भी दूँगा कि हाँ प्रूब्लम है तो कैसे शोल्व होगा आगे आपको कैसे जाना चाहिए तो सम नहीं भी तंट्कैंदोर्ट अपो पांच वी एक्जाम को क्लेर किया है जर्बाथ को चीखिवरा कि और यह दृप्र चीट से बहुद जो हुआ ईक्ति देकर स्UCT-जयस हैं की नहीं मे foundation को clear किया है पाँच attempt में ठीक है पाँचवाँ attempt था अगला देखते हैं अगला comment अगला comment है कि यह इनका third attempt था क्या था third attempt था a lot of struggle रहा है और उसके बाद यह clear किये तो यह भी motivation की बात है कि first or second attempt में अगर आपको लग रहा है कि नहीं नहीं मेरा तो नहीं हो रहा है तो ठीक आप थोड़ा सा टाइम लिजिए लेकिन दीजिया attempt दो थी महिने ही तो बचते हैं exam के बाद और यह 207 लाए हैं बहुत-बहुत congratulations आपको और अगला जिसमें 174 किसी का आया है उनने comment किया है खेर देखिए मैं आपको एक बात बताता हूँ उपर आपने देखा चार पांच अटेम्ट तक गए हैं लोग तो मैं कहूंगा कि हो सकता है आपका कोई एक सब्जेक्ट हमेशा से वीक रहा होगा मतलब जब आप स्टार् continuity रखिए उस सब्जेक्ट में थोड़ा सा रेगुलर पढ़िए उसको बाकि सब्जेक्ट में जिसमें आप अच्छा है पकड़ा हो सकता है वो अकाउंट आपका अच्छा हो एकोनोमिक सब्जा हो तो इन दोनों को थोड़ा सा कम ताइम दीजिए रेगुलर ली दीजिए कि इसको कम दीजिए और जो सब्जेक्ट कमजोर है जैसे मैथ सुछ सकता है या लौ तो इनको थोड़ा सा ज्यादा दीजिए और लास्ट टाइम में अगर दो तीन पेपर पास्टियर पेपर MTP RTP कर लेते हैं तो मुझे लगता है कि मैटेरियल के साथ साथ इतना काफी जाएगा फूर्थ देखिए एक 198 लाकर फेल हुए है 198 अब आप कहेंगे कि यहां पर अगर इनको ग्रीस मिलता तो यह पास जाते देखिए यह बात अब लग्की होगी क्योंकि इनका लौव दिखिए यह मैच से जैना उसमें 28 है अगर दो माक्स यहां पर देकर 200 भी कर देता तो यहां पर 28 से 30 होता ठीक है तो इनको चाहिए कि चाहिए था माली जबाकी सब्सक्राइब थोड़ा सा कम रहा था लेकिन यह जो 37 38 रहा था तो खुछ सकता है कि आपको आई से पास कर दो ता क्योंकि आई से खुद कहता है कि मैं एक दो नमर अगर कम है आपका तो पास कर दूँगा बट नो प्रब्लम 198 लाएं आपको मैं सबसे बड़ी बात करें आप जो थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा जो रहा गया होगा सब्सक्राइब करें लेकिन यह नहीं कहूंगा कि आप जो है आपको स्टार्टिंग से पढ़ने के ज़िए बिल्कुल नहीं पढ़ने के जरू है क्योंकि 198 आप तभी ला सकते हैं 200 के करी एक सब्जेक्ट होगा जो वीख होगा अगयर आम से दो सब्जेक्ट नहीं हो सकता क्योंकि 1-8 अपलाए एक सब्जेक्ट वीख होगा उस पर रेगुलर ध्यान दीजी ठीक है सिर्फ एक सब्जेक्ट पर एक महीने मुसको कंप्लीट कीजिए अच्छा से और बाकि तीन मही कि ने सारा सिलेबस रिवाइच कीजिए अगला कमेंट्स एक भाई हैं जो की 205 लाकर पास हुए देखिए फर्स्ट अटेम्ट था इनका इन्होंने अगले कोमेंट्स में लिखा था या बात कि इनका फर्स्ट रिटेम्ट काफी कम लोग कर पाते हैं रिली बहुत कम लोग क शुक्रिया कि आप अपना माक्स शेयर कि हमारे साथ एंड यास कॉंग्राचुलेशन्स इन एडवांच अगला यह तो वही था जिनका 198 आया था और वो फेल हो गये थे देखिए आपके पास टाइम जो है ना वो काफी है और आप माक्स काफी ला रहे हो सोची कोई कि है दो सौला के पास उया और तो अगने बार आपके स्टाइम ह् ORI कि ऩो कि है अगए लगा दे इसको कैसे बिचालिस कर दे अगला तो थोड़े सी एफ यह आप पास आजए और एक भाई हैं जो कि तू ट्वेंटी लाकर पास हुएं बहुत बहुत किम्रेश्विलेशन आपको और देखिए आपका फॉस्ट रोसकता है सिकेंड अटेम्ट या फिर आप काफी टाइम के रिपीटूर से थ्री फूर कोई दिक्कत की बात नहीं है नहीं निकल रहा थोड़ा सा फोकॉस रही है है आपको क्या है यह धियान देना होगा कि आपके पाश टाइम काफी हो जाता है और पहले से ही आपने सेल में कमπलीट कर रह दकिकार नहीं होगए हैक्षा कि आपने option की बढ़ंटेस्ट कि बात ओप को आपको को को इस लिध्य का ही गजाम ले तो कितना अराम हो जागा पक च्छे साथ कोमेंट्स जो कि मुझे लागा कि हाँ आपके साथ शेयर करनी चाहिए जिसमें सबसे अच्छा कोमेंट मेरे ख्याल से वह यह था कि फिफ्ट अटेम्ट में 22 आप पास हुए और कितने मांक से 232 के साथ इतना हिम्मत चाहिए और यह दिखाता है कि सच में कुछ-कुछ ऐसे इंसान है धरती पर जो जिस चीज़ को ठान ले वह अंतिम सांस तक करेंगे तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका आप लोग इतना प् है ऐसा नहीं इंटर इतना टफ है बहुत दिकत हो जाती है तो हस्ते रे मुस्कुराते रहे हैं और क्या